सो हाय एवरीवन, कैसे हैं आप सभी स्टूडेंट्स। सो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट नोटिस है जो भी patliputra university के स्टूडेंट हैं उन सब के लिए। तो देखिए ये जो नोटिस है, आप सोच रहे होंगे कि डेट तो लिखा ही नहीं है या कैसे मालूम चलेगा, तो आप एक या दो दिन में या एक दिन के बाद ही जो patliputra university का जो मेन जो वेबसाइट है वहाँ पे आप देखिएगा नोटिस सेक्शन में मिल जाएगा। तो ये कैसे पहले मिलता है, तो देखिए ये जो इन लोग कुछ स्टूडेंट का जो चैनल है टेलीग्राम पे, ये लोग उधर के मेंबर हैं या बहुत जो भी है, तो वो लोग पहले ही ग्रुप में अपडेट करते हैं। तो जो भी स्टूडेंट चाहते हैं ये लोग ज्वाइन कर सकते हैं। और ये मेरा खुद का चैनल है Target Mission, ठीक है। तो चलिए देखते हैं नोटिस। तो नोटिस भाई ये है कि as per the examination by the law of patliputra university Patna, it is essential for every student to complete 75% of attendance in every semester during the academic year. मतलब ये बहुत बड़ा सदमा है भाई बहुत सारे स्टूडेंट के लिए, क्योंकि बहुत सारे स्टूडेंट जो हैं बाहर रहते हैं। लेकिन ये आप लोगों को पिछले साल से ही पता चल रहा है कि attendance का बहुत ज़रूरी है, हर सेमेस्टर में चाहिए ही चाहिए 75%। अब प्लीज़ वो सब बातें मत करिएगा यहाँ पे कि टीचर ही नहीं आते हैं और क्लास में पढ़ाई नहीं होता है, तो वो तो अब जिस कॉलेज में होता ही नहीं है तो वो कॉलेज वाले जाने, जो नोटिस है वो बता रहे हैं। जिस कॉलेज में होता है वो तो भाई attendance चाहिए उसको। This is to inform all the student enrolled in Patliputra University Patna that, uh, that 75% attendance is mandatory, बिल्कुल चाहिए ही चाहिए फॉर इस semester in every academic year, मतलब हर सेमेस्टर में जो छः छः महीना पे एग्जाम हो रहा है। If you are not fulfilling 75% attendance, अगर नहीं फिल किए तो they you will not be eligible to appear in university exam, तो आपको एग्ज़ाम देने नहीं दिया जाएगा। ये बहुत दुख का बात है। अब इसी को हिंदी में पढ़ते हैं। patliputra विश्वविद्यालय पटना के परीक्षा में जो भी मतलब प्रत्येक सेमेस्टर में पचहत्तर परसेंट उपस्थित पूरी करना आवश्यक है, और जो नहीं करेगा सूचित किया जाता है कि अ, अगर अनिव-, मतलब बिल्कुल अनिवार्य है, यदि आप इतना उपस्थित नहीं कर पा रहे हैं तो परीक्षा में शामिल होने नहीं दिया जाएगा। तो प्लीज़ आप लोग जो भी स्टूडेंट अगर अ, मतलब कॉलेज में इनरोल हैं तो कॉलेज जाइए, जाकर वहाँ की हालत देखिए, अगर पढ़ाई होता है तो पढ़ाई करिए, और अगर नहीं होता है तो फिर तो वो कॉलेज जाने का कैसे वो attendance में, अ, मतलब मैनेज करेगा। बट अगर होता है तो कृपया करके जाइए, अपने टीचर से मिलिए, जो भी प्रॉब्लम है बताइए। So thank you so much, wish you all the best. Please it's my humble request, channel को एक बार विजिट करें, आपको सब कुछ मिलेगा, notes, lecture, previous year question paper सब कुछ मिलेगा। सो प्लीज़ विजिट करें Target Mission. Thank you.